वेल्धम टू फिक्टर रयाज दोटो चैनल में आपका स्वागता है दोटो आज मैं आपके लिए पंनिन कंपनी की जिक्सो लेकता हूँ दोटो जिसका मोडल नंबर है 43060 दोटो यह इसका मोडल नंबर है और दोटो ऐ 65 mm की यह जी जिक्सो है और दोतो जुन सा इस वीडियो का मैंने लाइका टार्गर रखा, वो मैंने 5000 का रखा, वो मुझे पता सभी कारपेंटर वाइस वीडियो शुरू होने से पहले लाइका बटन दबा देंगे, चलो दोतो इसकी अनबॉक्सिंग चुरू कर दो तो इस वीडियो में भी giftway लेके आing दो तो आपने वीडियो को skip निकरना शुरू से लेका एंड तक आपने वीडियो में बने रहना क्योंकि हम में last में बताएंगे इस वीडियो में कौनसे टूल का giftway करेंगे की को इक खुलती है में जिसके पूरी बगाराई दियोती आ और एक कि इसके अंदर मिलता है जिसके अंदर आपडे कीश मेंने की वरंटी आ और डो सुझल सॉनन्हें Romina हमें इसके अंदर कार्वन बरश मिलते हैं एक्स्ट्रा और दो हमें एल की मिलती है और दो तो एक हमें यह डैप्ट कटिंग गेज मिलता है जिसके साथ हम कटिंग वैरा कर सकते हैं और दो तो एक हमें डेस्क कनेक्टर होलडर मिलता है और दो तो एक इसके अंदर जिक्सो है मेशीन की डेटेल के बारे में बात कर लेते हैं सामने आपको स्क्रीन पर भी इसकी डेटेल नजर आ रही होगी और सबसे पहले हम इसकी वाट की बात करते तो 600 वाट है और दो तो मिनिमम और मैक्सिमम इसके कितनी बार यानि की blade हमारा उपर नीचे होता है आर्सों से लेके 26 बार एक मिनट में blade की हमारी cutting उपर नीचे होती है अगर दोफ्तों मैंने आपको शुरू में भी बोला था इसके साथ हमें दो blade मिलते हैं एक तो wood cutting का मिलता है और एक metal का मिलता है अगर हम steel sheet कारेंगे वो 6 mm तक की हमारी motor sheet इससे कट सकती है दोफ्तों जिक्सों मशीन की थोड़ी सी हम जानकारी ले लेते हैं दोफ्तों जोंसी इसकी motor है वो अपनी copper bending से की होती है अगर हम wire की बात करें wire की लंबाई हमें धाई मीटर के क्रीम मिलती है यह भी copper winding है और इसके उपर पीशे एक extra sleep चड़ाई होती है जिसे हमारी तार इतनी जल्दी damage नहीं होती अगर अगर दोस्तों मैं base plate की नीचे जाओं दे steel की हमें base plate मिलती है काफी heavy duty है अगर मैं इसकी लंबाई की बात करूं तो 6 इंची 300 है और चुड़ाई इसकी पूने तीन इंची के क्रीब है दोस्तों हमें यहाँ पर चार्ट speed मिलती है यानि कि जीरो में अगर आप जैसे wood वगारा कोई भी काट रहे तो आपने जीरो पर रखना है अगर थोड़ी सी pine wood काट रहे तो आपने first पर रखनी है तो इससे थोड़ी सी hard काट रहे हो तो आपने second पर करनी है और जादा hard काट रहे तो तीन पर कर लेनी है आपने तो इस तरीके से करने अगर आपको color combination की बात करूं तो इन्हों ने यहाँ पर silver दे रख है और orange color दे र इसको करके इसको push कर देना तो हमारी लगातार machine चलेगी और यहाँ पर इन्हों रेगूलेटर दे रख है यहनों ने दे रख है maximum और minimum यहाँ से आप speed कम बढ़ती कर सकते एक से लिके पांट तक की speed up आपने हाथ से control बाकी मां सारा work आपको करके बताऊंगा इसके function और भी ब और गी मैं थोड़ सा आपको नजडीक से दिखा दिता हूं तो हमने न इसको इस तर요 के से च कि अब जबल्कुल साथ जीरे में भिलmost 2016 चल रहा है अब जब मैं इसको करूंगा तो यह सोड़ सा ऐसे से कर कर लिगा यह देखना मैं इसको रहों गार तो और चाहिए करेंगा अगर मंद को थर्ड में करूँगा तो और ज्यादा करेंगा यह कि अगर आपने यह प्लाइव गारा 6 mm की या अधी इंची की कार्णी तो आपने कर बिल्कुस को सीधा रख ले ना अधी आफ गारा कार्णी के लिए तो इस तुरी को सकाते हैं तो मैं आपको बेस प्लेट के साथ इसको राइट एंगल में करके दिखाता हूं देखो कितना इसका राइट एंगल जवर्दस्त है यह दो यानकि इसकी बिल्कुल कटिंग भी जोंसी होगी बिल्कुल ना बिल्कुल प्रफेक्ट होगी दो तो एक चीज हमें इसके साथ और यहाँ पर एक छोटी सी पॉकट बनी हुए जिसके अंदर आप अपनी एल्की बगारा कोई भी एक्ट्रा समान बगारा इसके अंदर रख सकते हो जह से अपने ब्लेट अपने रख दिये कार्वन रख दिये इसके अंदर ठीक है और इसको हमने बंद कर दिया यह इसके आपको इसकी स्पीड चैक पर आता हूं यह मिनिम्मम पर कल रही है अब जोको मैंने फर्ट पर कर दिया है जैकि फोर फाइव जोस्तों यहां मारा डस्क नेक्टर फिट होता है इस तरीके से कलको आपने इसको बहार निकालना है तो आपने का करना है नीचे की तरव इसको करना है इसे को कि हाँ इसका लोक लग जाएगा इस तरीके से पुछ करोगे यह बहार आगया आपको आप कर दो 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 तो यह दो कितनी फिंशिंग से कटी है यह बिलकुछ सारी राइट एंगल में कटी है आम तर पर इतनी भी हम कटिंग करते हैं 12 एमम की बदबूनिया हो जाती है यह बिलकुछ राइट एंगल में दो तो बेस पिलेट को अब हम क्या करेंगे खोल के न इसको रोटेट करेंगे जीरो से पंताली डिग्री बेशका पंदरा पर भी करना चाहों पंदरा पर भी हो जाएगा यह हमने स्क्रू लूज कर लेने हैं यह दखो इस तरीके से रोटेट हो जाती है यह दखो यहां इन्होंने डिग्री दे रखी है जिस पर भी आपको करना हो तो यहां पर आपने इस तरीके से कर लेना है यह दखो यह पंदरा यह तीस हर एक डिग्री पर आप कर सकते हैं यह अपने हमने सेंटर ले लिया यह पंदरा पर करना यह जीरो पर आगया हमारा इस तरीके से दोनों तरफ हो जाएगी यह ऐसे हमने बेस प्लेट को रूटेट कर लिया तीस डिग्री में यह देखिए आपको नजर भी आ रही होगी तो हम कटिंग करेंगे इसके साथ करेंगे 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 करें कि और दूटों यह देखिये मैंने तीस में कटिंग की है अगर हम वैसे कटिंग करते फिर हाथ से करते तो बहुत time लग नथा यह देखिये इस भीस तरह के से आइक्तनी में सट करके आप ऐसे कटिंग कर सकते हो यह हम निराइठ हैट एंगल में कर थी और यह हमने 30 डियों me दोस्तों ये मैंने पोने दो इंची के पीस लिया वैसे कमपनी तो पैसेट एमेम का बता रखा है यानि कि धाई एंची के करीब अगर आपको सही रिजल्ट चाहिए तो एक एक इंची तक काटोगे तब ही सही रहोगे दोस्तों ये पोने दो इंची के मैंने पीस काटा और दोस्तों यानि कि इतना बड़ा मैंने पीस काटा और राइट एंगल में देखो कितना है ये दोको ब्लेट बिल को भी टेडा मेडा नहीं गया ये दोस्तों इसके अंदर मैंने मैंने मैटल का ब्लेट भांद लिया तो मै सिक्स है में यह मोटी मेरी अल्मूनियम की शीट है तो मैं इसको काटूँगा भाड़ो कर सकते हो यहां सी प्राइश की बात करते हैं बना में नियुसे मियुक्त को कि बात करते हैं आपको कहा से परचेज करनी है सामने आपको customer care number नज़र आ रहा होगा तो वहाँ जाके आप एंसे contact कर सकते हैं सामने ही आपको इसका प्राइज नज़र आ रहा होगा और दोतो नीचे मैं description में भी इनका customer तो इसी बहुत ज़्यादा जबरदस्त है गिवे के लिए दोस्तों कमेंट शेक्षिल में जरूर ज़्यादा अपने कमेंट करने हैं तो उसी के जरीए आप इसमें पाटिस्पेंट ले सकते हैं और दोस्तों जिए आपको परचेज करनी है यह सारी चीजे मैंने बता दिया औ लिकन का बटन दबाने के बाद ओल का बटन जरूर दबा देना जिससे आने वाली वीडियो की नोटिक्वेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी मिलते एक नहीं वीडियो के साथ धन्याव कि अधने वाई हमा स graves कि अधने वाल अधने वाल